को यह चोलो स्टाट करते हैं ग्रेटर्टेट वायनों से को इंड इसको कहते हैं जानेंगे जो वैनो विशेंट क्या होता है Ha कोविशेंट वचान ट्रंप ग्रिए T तो का अगर देखो यहां पे मैं बूलूब 1-2 x to the power 5 एं इसको एक्सपेंट करोंगे तो क्या एगा क्या 5C0 प्लस 5C1 2X आएगा फिर आप क्या लिखोगे 5C2 और 2X2 ऐसा लिखोगे 5C3 और 2X3 तो प्लस 5C5 2X to the power 5 ऐसा लिखोगे तो अब इसमें देखो किसको अपन बैनोमियल कोफिजेंट वो लेंगे और किसको कोफिजेंट वो लेंगे और किसको टर्म वो लेंगे ठीक है ना पहले यह क्लियर कर लेते हैं तो देखो यह जो 5C0 आया है और इसको सिंप्लिफाइच करेंगे तो क्या होगा 5C1 इंटो 2 इंटो एकस फिर क्या हो लोगे 5C2 2ittle x q हाई चलेगा थी अब तो ये सभाया है ये जो है यह वाइनोम्यज कोफिषेंट अंग नियुक्त लिए क्लियर आप बोलोगे कोफिषेंट किसको कहें अगर यह बाइनोम्यम्य लेंगे पिशेंट केलें ना ऐसको इसको आपन stam मेन और उसका अजैसे इस वाले को भाए आँप पूछे जो अपन बता देंगे क्या होगा है और बिद्ध बता देंगे इसको क्या बोलोगे बोलो किया यह कोफिशेंट होगा ठीक है अब अगर पूछा आज़ें तरुम्स को कहते हैं तो आपको पता है पूरे को पन क्या बोलते हैं जैसे यह पहला वाला जो है by गहुंगा आज इस वाले को टीमिन क्या बोलता है इस वाले को गहाए चलेगा इसको अपन्सक्राइब कि यह क्या होगा जैसे आप से पूछा गया आप बता नों किया होगा तो आपने क्या था निदिया था था पूरा लिखा था आपने कहले तोでは और सिर्फ day निए बात करेगा तो क्या आपन यह बोलेंगे जैसे यहां पर इसमें जो बैनोमियल को विजेंट आया क्या क्या आया ऐगा यह तो बैनोमियल को पिसेंट आया और साथ में यह सब भी लिखेंगे उसके साथ समझ पारे हो है कि अगर आपसे यह पूछा जाए इसी में जो आप बता दो जो सम और को भीजेंट तो क्या बोलोगे इसमें जो बाइनोमियल को पीशेंट है बाइनोमियल को पीशेंट है वह अपना क्या-क्या है फाइब सी नॉट फाइब सी वन फाइब सी टू फाइब सी थ्री फाइब सी फोर और फाइब सी फाइव है कि लिए अगर अपने से पूछा जाए सम और बैनोमियल को पीशेंट बता तो कैसे निकालेंगे बता यहां पर क्या है यह वन प्लस टू एक्स तुद पावर यह यह आईडेंटिटी जो लेफ्ट साइड लिखा है इजैटी आ राइट साइड जो है वो दोनों क्या है जैटी सेम है तो कैसे निकाले सम और बैनुमियल कोपिशन्ट यह सवाल अगर आ जाए तो क्या करोगे क्या ऐसा सब का विल्यू फाइंड करेंगे फिर संब लो अगर मैं इसमें बोलू आप क्या करो एक्स के जगह पे पूट कर दो एक्स इक्कोल्स तू वन अपॉन टू कर दे एक्स के जगवपे तो क्या इधर सिर्फ राइट हैंड सैट पे सिर्फ बैनुल को पिजिन का सम आएगा करके देखो एक देखो तो राइट हैंड पर क्या लिखोगे क्या यह 5C0 प्लस 5C1 इंटू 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 वन प्लस क्या होगा 5C2 और 2 स्कॉर्ड इंटू 1 अपॉन टू स्कॉर्ड ऐसा लिखोगे यह सिर्फ यह सिर्फ ऐसा होगा और यहां पे आ गया 5C4 और यहां पे 2 3123 प्लस 5C 5 2 तू पावर 5 इंटू 1 अपॉन इपॉन अपॉन इपावर फाइव इन तो अगर ऐसा करें तो राइट हैंड साएट क्या हो जाएगा सिर्फ बैनोमियल और यानिकी यह आ गया 5C0 5C1 5C2 5C3 5C4 और 5C5 और इधर भी तो पूट कर रहे हो ना एक सिकोस्ट टू वन वाइट तो इधर क्या आजाएगा बताओ वन वाइट पूट करेंगे तो टू और वन वाइट तो कि दर आएगा वन प्लस वन बोले तो तू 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 पावर फाइवाएगा अगर मैं तुम से पूछू चलो सम ऑफ कोफिशेंट बता दो तब क्या बोलोगे अगर कुछ स्टैप से पुछा जाब बता दो सम ऑफ कोफिशेंट यह क्या होगा तो सम ऑफ कोफिशेंट कहने का मतलब क्या है जो फाइव सी नॉट अपने से पूछा क्या जा रहे है जो फाइव सी नॉट प्लस फाइव सी वन इंटू टू और फाइव सी टू इंटू इसका सम क्या होगा यह कैसे फाइंड करोगे आप बिल्कुल एक्स के विल्यू टक लें चलेगा तो एक्स का विल्यू अगर इसमें वन रख दिया जाए तो कितना आ जाएगा यह वाला तो इसको क्या बोल दिया जाएगा यहां पर किसके एक्कॉल हो जाएगा बताओ जाएगा अगर कोफिसेंट पूछा जाए तो किसका सम करना है अगर सम और कोफिसेंट पूछा जाए तो क्या करना है यह समझ में आ रहा है आप सबको बोलो इस इस अपने बात करेंगे लेकिन सबसे पहले इसमें बात कर लेते हैं ग्रेटेस्ट बैनोमियल को विक्सेंट का तो सोचो ृच्छ बैंदियल कों अगर में बहुत वाला बहुत बढ़ियां इसने भूला यह बाते सब कुछ समझ में आई अब सुचो अगर यहां पर इसके बारे में बोल दें एक्स प्लस वाय तुदब पावर फाइव है इसमें जो बैनोमियल कोफिशेंट आएगा वो क्या क्या आएगा बैनोमियल कोफिशेंट क्या क्या आएगा बताओ क्या बोलोगे 5C not यह होगा फिर क्या बोलोगे 5C1 5C2 5C3 5C4 और 5C5 होगा ऐसा लिखोगे ना और आपने पढ़ा है ncr equals to ncn-r तो यानिकी फर्स्ट वाला और लास्ट वाला दोनों तो एक्क्वल है और फर्स्ट वाले से बढ़ा है सेकेंड वाला और यह दोनों आपस में एक्क्वल है और इससे बढ़ा क्या होगा थार्ड वाला वोलो ऐसा होगा और यह आपस में एक्क्वल हो जाएगा जैसे ठीक है तो क्या आपन बोल सकते हैं जो मिडल वाला होगा क्या वही ग्रेटेश्ट वाइनुमेल को भी सेंड होगा उसी का सबसे ज्यादा विल्ली होगा ऐसा बोल बाइनुमेल को पिशेंट होता हो क्या क्या आता है वाइनुमेल को पिशेंट इसमें क्या क्या होता बताओ क्या आप लिखतें सी सी नौट इससे बड़ा यह होता है इधर भी बोलते हैं ऐसा होता है तो इसमें देखो आप क्या उप्जर्व कर पाड़े हो बताओ अगर एंज अपना और आ रहा है अगर एंड और आ रहा है तो बैनुम सुरी ग्रेटेश्ट बैनुमेल को बिशन कितना आ रहा है नम्मर आफ ग्रे बहुत बढ़ी है अगर एंड अपना इवन है तो ग्रेटेश्ट बैनुम को बिशन कितना रहा है वान वान आ रहा है वान चलो ऐसा करते इसको नोट करके लिख लें अब आपको पत्ति इसमें आपने क्या क्या देखा जो ग्रेटेश्ट बैनुम को पी सेंट्ट जो कौन सा होगा मिडल वाला होगा अब आपको पहले पता है अगर एंपना ओड हो तो मिडल टरम दो आता है क्योंकि टॉटल नंबर आप कितना हो जाएगा और एंग और जाएगा उन जब होता है जैसे एसमें क्या बोला था मैंने बीडल होगा अगर और यानिकी अगर एन अपना एवन है तो थोटल लंबर कितना होगा एंड प्लस वन बोले तो और हो जाएगा जब और आता है तो सिर्फ एक मीडल ट्रम होता है क्लियर है बोलो इस तो इसमें कुछ एक्स्ट्रा तो नहीं पड़े जो पर पिछले क्लास में पड़े वही उसी से चल जाएगा काम नहीं चल जाएगा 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 तो चलो नोट करके लिख लेते हैं लिख लो इन एनी बाइनोमियल एक्सपेंशन दा में ट्रम ट्रम्या ट्रम्स बोल दो है जब टेस्ट वाइनोमियल कोफिशेंट थिक ना चलेगा अगर अपन बात कर लें इस एक्स्वेंशन में किस वाले में अगर एक्स फ्लस रुआइटुदा ओरनें यह और यहां पर नम्मर ऑफ कितना होगा और इसमें बता देना है ग्रेटेस्ट कौन सा होगा अगर आपका इवन होगा तो क्या होगा तो अगर एवन था तो कितना ग्रेटेस वनको भी सिंट आया सिर्फ एक आया तो इसमें यहां पर वन बोल सकते हैं और वह कौन सा आया क्या आप बोले एंड एंड अपन टू देखो यहां पर इसको अपन बोल सकते हैं प्रवल सकते उसको क्या यह एन सी एन अपन टू बोल सकते हो एंट तुम्हारा एक है और नीचे में आ गया चलेगा अगर अपना ओड हो अगर अपना और है तो नम्मर ऑप ग्रेटेस्ट बैने विट विज्टन कितना होगा लोगो दो होगा यहां तो दो हो रहा है चलेगा तो इसको इसे लिए बतादो इस वाले को आपना लिख सकते हैं यहां से यह आ गया अपना n c n प्लस 1 अपन टू ऐसा कह दे और इसको ऑन बोल दें एन सी एन मैनस वान अपॉन टू कि लिए रहे बोलो बोलो इस इसा बोल सकते हैं यहां से हमने बोल दिया यह जो आएगा एन सी एन मैनस वन अपॉन टू एन और दोनों क्या होगा अपस में इक्कॉल होगा न तब ही तो दो आ रहा है यह दोनों आपस में इक्वल होगा एक दो सवाल कर लें बच्चों टैप बोलो एक दो कुशन कर लेते हैं बच्चों टाइप पहला फाइंड फिप्टी सी आर मैक्स इसका मैक्सिम विल्यू क्या होगा यह आपको बताना है ठीक ना कि दूसरा है फाइंड फिप्टी सेवन सी आर मैक्स यह क्या होगा तरह ठीक है और बता दो फाइंड फिप्टी एट सी आर मिनिमम यह क्या होगा फाइंड फिप्टी सी आर मिनिमम यह क्या होगा ठीक है ना तरह एक और को श्रीट बता दो तेक है फाइंड आर एफ आर सी फाइव एज अ मैक्सिमम थी एक और बता दो फाइंड आर एफ आर सी फाइव मिनिममम चलेगा तो पहले का आंसर क्या बोलोगे बता दो पहले का आंसर क्या बोलोगे इसका मैक्सिम मिल्यू क्या होगा बता आप इसमें सी आर होता तो मैक्सिमम क्या था एगर अपना इवन है तो मैक्सिमम यहीं आया था है ठीक है ना तो आप यहां से बोल दोगे यह क्या हो जाएगा फिप्टी सी 25 यह हो गया सबसे सॉल बहुत पढ़िया है क्लियर है यह आंसर दिया है अगला बता दो 57 सी आर का मैक्सिमम क्या होगा क्या बोलते थे यहां पे एन सी एन मैनस वन अपन टू एक पॉल्स टू एन सी एन प्लस वन अपन टू ऐसा कुछ लिखे थे बोलो बोलो अरे यह तो क्या यह 57 सी 57 मैंनस वन यानिकि 56 अपन टू तो वह कितना आ जाएगा 28 आ जाएगा और यह क्या हो जाएगा 57 सी 29 होगा अब इसके वारे मता इसका मिनीमम क्या होगा इसका मिनीमम मिल्यू क्या होगा बता दो 58 C0 and 58 C58 लास्ट वाला होगा तो यहां से सकते हैं 58 C0 सब्सक्राइब क्या हो जाएगा अब इसका मिनिमम क्या स्थेम होगा इसके लिए आर का विल्यू क्या बता होगे आप सोचो अगर इसको सिंप्लिफाई करोगे तो क्या लिखोगे आपांस लिखते 5 आर मैं टू ऐसा लिखते और इंटू आर मैंनस 1 इटू आर मैंनस 2 इनटू सब्सक्राइब और नीचे में क्या लिखते हैं कि यह 5432 और वन होगा ऐसा वो लोगे कि अब सब्सक्राइब करते तो अब सब्सक्राइब होगा तो क्या और डिफाइन है उसके लिए अगर कोई बच्चा बोलेगा इंफिनिटी ले लेंगे है कि maximum हो जाएगा वाई ऐसा नहीं हो सकता है तो क्या आपर बोलेंगे इसके लिए जो आज होगा वो एक्जिस्ट करेगा इसके लिए नहीं होगा तो और अगर इंफिनिटी ले लोगे तो उसके लिए यहां पर क्या है अगर कोई तो आर क्रेटर देनिक वाइव ए कुछ भी रख लो चलेगा बोलो बोलो अब यह मीनिमम कब होगा अगर यह मीनिमम है तो उसके लिए आर क्या होगा यह बताना है है मिनिमम 55-65 बहुत पड़िए चैनल कि यह क्या वो यहां देटर देन excited एड़िए शेजिव एकस्ट गोड़क है अशेए सब्लब्न होगे जब गर्रेटर देने सद्व तो इसा बोलो अचैनल कि आप कि यह वोलते हूं तो एंसी आर में आप बोलते हो नो एंड क्या होना जाए ग्रेटर देन एक वोल्स टू आर होना सी है आप अब देखो यहां पर जो यह इवन था तो आपने वोला एक होगा ग्रेटेंश इसको याद रखने के लिए ऐसे वह आपस में इन दोनों के विल्लू क्या होगा बड़ावर होगा कि अरे समझे क्या बोलना चाड़ा हूं मैं और यह क्या हो जाएका प्रिक पे एंसी वान आया तो इदर इसके बडाबर इधर क्या जाएका एंसी एंड मैनस वन आ सब्सक्राइब करना हो तो कैसे करेंगे क्या पर बोलेंगे जो उपर में दो ट्रम्स होगा जो आपस में बढ़ावर होगा एसा वोगे बढ़ाव यह जो टॉप पर होगा उसका विल्यू तो आपको पता है क्या बोलोगे यहां पर एंची एन मेनस वान अपॉन टू और यह क्या हो जगे एंची एन फ्लस वान अपॉन टू एसा लिखोगे यही दो वाला लिख देंगे चलेगा और यहां पे एंसी एंट दीरे दीरे बढ़ाते जाओ उपर पिक पे पहुंच गे वहां पे दो होगा तर्म्स जो कि आपस में एक्कॉल होगा और वही दुनों टर्म्स क्या होगा ग्रेटिस बैनोमिल कोफिसेंट होगा चलेगा चलेगा ठीक है खी चलेव एक करें लेकिन उससे पहले अपन थोड़ा बात करेंगे इस में नियुमरीकली ग्रेटिस के बारे में या यह जो टर्म्स है उस उसका बड़ा होगा इसकेवारे में बात करेंगे ठीक है ना है तो चलो हेडलाइन डालो नुमेरिकली ग्रेटेस्ट तर्म के बारे में बात करेंगे जो कौन सा टर्म होगा जो नुमेरिकली ग्रेटेस्ट टर्म होगा कैसे बताओगे आप ऐसे बताओगे आप सोचोओ अब्रम आपको पता है जैसे अगर मैं एकस हुआ तो पावर एंड बोलूं तो कौन से किस तर्म के बारे में बात को रहा है एकस प्लस वाई तुद पावर एंड तो क्या यह एनशी नॉट एक्स टुद पावर एंड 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 शी वन एक्स ट और लास्ट में क्या आजएगा एंसी एन वाइटु दपावर एंड तो नुमेरिकली पूछा है तो क्या उसका कौन सा विल्यू पूछा है में बात कर रहा है क्या आगा इसको क्या वो लोगे है फुरा दो लोगता है इसके अब पहले पढ़ चुके किसको रोलेंये किसको बेनमेल को बिति प्रेकर ये यह यह चाहिए और यह टीटू है भी तो ऐसे ही ठोटल कितना रोला आगा थी डू आएगा तो फिर यह थी आएगा पी फोर आएगा चलते चलते लास्ट में यहां पर क्या आएगा टी एन प्लस वन क्या है इसमें से कौन से मेरिये हैं यह कैसे पता करेंगे है बताओ कैसे पता करेंगे जो किसका कौन सा तर्म का जो मेगनिटीड है वो ग्रेटेश्ट होगा लब मैक्सिमम होगा कि सब्सक्राइब कर रहा है तो कैसे बोलेंगे ऐसे तो नहीं बोलेंगे वो सिर्फ कोफिजेंट के वारा में था लेकिन टर्म्स में तो ऐसा नहीं कहेंगे तो अपन लेट करते हैं जो देखो भाई हम मान लेते हैं जो टी आर प्लस वन टर्म जो है नहीं वह नुमेरिकली ग्रेटेश्ट है अगर वह नुमेरिकली ग्रेटेश्ट होगा तो क्या आगे पीछे सबसे बड़ा होगा वह औरे किसी को अगर आप मांगनोगे जो यह निमेरिकली ग्रेटेस्ट है तो कब बोलोगे यानि कि उसका जो मैंनिटीड होगा और सबसे बड़ा होगा आगे पीछे सबसे बड़ा होगा तो अपन ऐसा लेट करके चलते हैं और देखेते हैं जो क्या कंडिशन अपने पास आता है फिर वहीं अप्लाइब करेंगे चलेगा है तो हमने वोला लेट पी आर प्लस वन इस दड़ नुमेरिकली ग्रेटेस्ट टर्म अब ना इसको अपने सॉर्ट में नाम याद रखेंगे इतना लिखते रहेंगे तो परेसान हो जाओं अगर यह तो अपने आज्प्रोस्वाले सबसे बड़ा होगा क्या यह टी आर प्लस वन जो होगा यह ग्रेटर देन होगा टी आर प्लस तू से क्या यह ग्रेटर देन होगा टी आर से ऐसा बोलोगे बता है अलो येस ऐसा बोले में किसी को दिक्कत है तो बता दो अब क्या करेंगे जो हम यहां से आर का विल्यू निकालेंगे जो भाई हमने जो माना टी आर प्लस वन नियुक्रेटेश्ट है तो उसके लिए कंडिशन क्या आएगा यह अपने को फाइंड करने है अपना मोटीव यह यह यहां तक सब को क्लियर है कोई दिक्कत है तो पूछ सकते हो तो है क्या ग岩 करेंगे लिए करेंगे फिर दोनों का क्या लेंगे अपन इंटर सेक्षन लेंगे नहीं ऐसे ही सॉल करते हो ना यह इस wraps बांgrand लिक्न है तो चलो फ़िले वाले को गर सॉल करें तो यहां से क्या होगा मॉड्य आर Two मॉड्य प्लस वन होगा ठ्रूम लिख रहेते किसका है xと the power n कहां इसमें टी आर क्या हो जाएगा की आर जो है वह क्या हो जाएगा मैं एक आपने अपने और ऑपने लिखी दें जो one प्लस आर-1 तो क्या यह nc r-1 होगा और यहां पे x to the power कितना होगा n-r plus 1 हो जाएगा और y to the power क्या हो जाएगा r-1 लिखोगे यह कहने में किसी को दिक्कत है तो बता दो यह हमने tr लिखा बोलो बोलो हलो इसमें दिक्कत है आप लिखते भी थे ना जो टी आर प्लस वर में लिखते हैं अलग कर दिया यह काम तो अपने यहां लिख दिया पहले बहुत बार अपने यूज किये हैं तो आप सोचो यहां पे कि आर प्लस वन इसमें तो डाइक दिख देंगे डाइक दिख देंगे एंसी आर ठीक है ना एक्चली वन के साथ जो होता है ने वह सी एंसी वहां पर आ जाता है हमने वन प्लस कर दिया वन मैंस कर दिया चलेगा कोई अब इसको यहां पर रखते हैं और सॉल करते हैं देखते हैं क्या आता है है यह अगया मौड nc r-1 x to the power n-r plus 1 और y to the power r-1 कि और इधर लीदोगे nc r x to the power n-r y to the power r कि इसको होगा है आपको और इसको कर सकते। अद्ध अब कर सकते हैं हिस सथ चलेगा थ्यतंस अब इसको और इसको गडना शेखते हैं रश्कते चलेगा इस वी जक्ते अब अपने पास आ गया मौट इसको क्या लिखोगे एंट एसे अगर आगे पढ़ते तो यह सिंप्लिफाय करके डिर्यक्ट भी आप लिखे देते लेकिन अभी आपको पता नहीं है तो ऐसे लिख लेते हैं इसको लिखोगे आर मैनस तो फेक्टोरियल और यहां पर फेक्टोरियल यह एन मैनस आर फेक्टोरियल होगा और यहां पर क्या वाय आएगा ऐसा बोलोगे कि दोनों रहना है तब आपका ध्यान यहां रहा नहीं तो भटक जाएगा नहीं तो मैं तुम लगने लगा थिक्ट ना साथ है जो चीज समझ में नहीं आया पूछना है यहां आप देखो यह आरवादी स्टेप में आपने हूँ कैसे काटे पाफिर बता दीजी बिलकूल बत यहां पर सब्सक्राइब करना कि आधर वाले को पूरा काटए तो बचेगा plets कि ऐसे ही सोचों यहां पर-1 आख अगर इसको अताय तो आट प्सक्राइब चलेगा तो अब देखो यहां से क्या आपने पास इसको क्या मौट एक लिख सकते हैं और नीचे वाला यहां पर एन मैंनस आर प्लस बोल सकते हैं 552 नहीं होगा इसको अपन आइसे लिख सकते हैं और यहां पर क्या यह मौट वाए आ जाएगा आप योलो अब देखो अपन और क्या लिख सकते हैं इसको मौड एक्स अपॉन मौड वाय कर दो और यहां से यह क्या हो जाएगा एन मैंनस आर प्लस वन अपॉन आर हो जाएगा अब इसको अपने को आर्फ करना है तो कैसे निकाला जै इसे अच्छा तो यहीं पर क्रॉस मल्टिप्लाइ कर लेते नहीं इसको प्रॉस मल्टिप्लाइ करो प्रॉस मॉड एक्स इंटू आर सिंपल सा केल्कुलेशन मॉड वाय इंटू एन फिर क्या हो जाएगा मैनस मॉड वाय इंटू आर प्लस मॉड़ वाय ऐसा वो लोगे चलेगा अब आरवाले एक साइट लिए तो क्या यहां पर क्या होगा आर के शात क्या लिखोगे क्या ये मौड एक्स प्लस मौड वाई बोलोगे और इधर क्या आजाएगा मौड वाई के साथ क्या यह N प्लस वन आएगा कि देखो कुछ नहीं कर रहे हैं बच्चा वाला केलकुलेशन चल रहा है इसमें ऐसा नहीं होना जैसे समझ में नहीं आ रहा है क्लियर है सबको तो आर्ट लेजन इकल्स टू मॉड़ वाई और एन प्लस वन अपॉन मॉड एक्स प्लस मॉड़ वाई अब सुचो उपर मॉड़ वाई है इसा करते ना उसको डिवाइड कर देते उससे उपर नीचे तो उपर में क्या हो जाएगा और नीचे में क्या आजाएगा वन प्लस मॉड एक्स अपॉन वाई आएगा यह सब्सक्राइब करते हैं इस वाले को तो सब्सक्राइब करोगे तो क्या मैं डायेक्ट लिक सकता हूं क्योंकि आपको सिंपल सा याद ही करना है इस इंकलिटि को सौल करोगे तो यहां से क्या होता है ना अपना ग्रेटर देन इकुल आता है आप ग्रेटर दन इक्वल्स टू एंड प्लस वन अपॉन सेम सी जाता है यहां पे वन प्लस मॉड एक्स अपॉन वाइ मैनस वन आता है यह सेकेंड हो जाएगा यह जो तुम नहीं कर पाऊगे उपर वाला जब कर दिये तो यह वाला भी तो होई जाएगा ने यह सर्थ था था टाइम बच जाएगा तो अपन क्वेश्चन ज्यादा करेंगे वह ज्यादा इंपॉर्टेंट तो ऐसा लिखोगे तो अगर फ़स्ट और सेकेंड का इंटरसेक्शन लेंगे तो क्या आएगा यह ऐसा होगा आप ग्रेटर देन इक्वाल्स टू एन प्लस वन अपॉन एक्स अपन वाई मैनसवें और लेज दिंगर स्टू एन प्लस वन अपॉन रॉन प्लस मॉड्ड एक्स अपन वाइश लिखोगे तो तो यह होगो यह जया होगा एशी सिर्थ सब्सकोर्व धिर्स है इसमें कि बोलो बोलना जोड़ी है तो यहां से अपने पास आर में यह इनिक्यालिटी मिला अपने को अब सोचो इसमें आप थोड़ा ध्यान देना थोड़ा समझने वाली बाते हैं कि यह वाला और यह वाला दोनों तो से मीवें ना कुछ अलग है कि इस अगर इसको अपन है यह कि कसे लेते हैं यह कि अपना एक पल है तो आर यहां पर देखो तो और अगर एम अपना इंटीजर आए हमने लेट कर लिया यह अपना एंटीजर हो तो क्या होगा कि आया थो तो क्या आप बोलोगो हैं फे और ग्रेटर दर इकांस तुछ अभी लिख लेते हैं है । मैनस एंड क्लेजन इकंडर एम में अपने इंटीजर होगा तो क्या R खें लिए दो आएगा 2 सोच अगर एम अपना इंटीजे होगा तो क्या आ था एक करोगे कि आपको लगड़ा होगा क्या बखवास चल रहा है नहीं देखो अगर हमने केल्कुलेट यहां यहां प्लस वन अपॉन अपॉन प्लस मॉड एक्स अपॉन वाई ठीक है ना और यहां से यह जो एम आगया अपना फोर आगया मान के चलो फोर आगया तो आर के वारे में क्या होगे इस इनक्यालिटी में क्या बोलोगे और ड knife oy menos one और लेस्टेन इकॉस्टु4 ऐसा लोगे क्या यहां से आपको और जो है वो क्या मिलाग क्या मिला रेक्स टू 3 and r equals to 4 accept करोगे अभी बस आप समझते चलो कुश्चन जो आएगा वो अपन बिल्कूल सा सॉल कर लेंगे उसके वारे में चिंता मत करो सिर्प आप जो पढ़ा रहें वो समझते चलो बोलते चलो यहां से आरक विल्यू क्या थी और फोर आ गया तो अगर आपसे पूछा जाए बहुत है बता तो ग्रेटेश्ट निमेन कली डिविश्ट हो गाड़ क्या होगा इसके वारे में अगर को आपने लिए ट्रम भोला था ठीक को आपने प्लस न को आपने लिए집 सब्सक्रानिन ग्रिश्ट मैं पर क्या सब्सक्राइब क्या हो जाएगा कौन कौन सा आजाएगा बता दो निमेरिकली ग्रेटेश टर्म जो है वह अपना टी आर प्लस वन है तो क्या यहां से अपन बोलेंगे टी थ्री प्लस वन एंड टी फॉर प्लस वन ऐसा बोलोगे क्या यह जिए फॉर एंड टी फाइव आया है चलेगा कोई दिक्कत नहीं है आप सोचो यह तो फोर अरे इसको अगर आपन सौटकट मारना चाहें तो इतना क्यों करें हम बोलेंगा अगर अपना इंटीजर आ गया अगर अपना इंट होगा एंड पी एंप्लस वन होगा है यह सब्सक्राइब करना बहुत चुच्चा सा होगा अभी बस आप इसको देखो समझते चलो कहां से क्या रहा है बाद में तो एक लाइन में लिग देंगे वही उसी सवाल सब्सक्राइब ऐसा बोलो गया आप कोई दिक्कत नहीं है अरे हाना तो बोलो दिक्कत है अगर सोचो एम अपना इंटीजर ना जैसे लेट कर लेते हैं लेट एम एक पॉल्स तू अपना 3.4 आ गया है अगर एम अपना 3.4 आ गया तो आपना क्या था आर ग्रेटर दिक्वर्स टू एम मैनस वन और लेज दिक्वर्स टू एम है देखो तो उपर में कि यह ना करें इस को यहां से लेक्व लिया जैसे तो यहां से मने बोल दिया जो यह अपना क्या होगा एम आर जो प्रेटर एम सब्सक्राइब क्या यहां पर 3.4 मैंनस वन और यहां पर क्या 3.4 होगा और बता दो यह क्या गया 2.4 और यह 3.4 क्या आप कह सकते हो जो इसके बीच तो बस एक ही इंटीजर है और आपका क्या है यहां पर अब बताओ निमेरिकली ग्रेटेस ट्रम वह कौन सा वहाँ प्लस वन होगा तो यहां पर ठी फ्लस वन ऊब अब सोचो तो क्या यहां पर डारेक्ट भी पहुंच सकते थे यहां पर क्या डारेक्ट पहुंच सकते थे क्या मैं बोलूंगा जो यह एक ग्रेटेश्ट इंटीजर आफ एम प्लस वन लिखा हुआ है ऐसा बोल सकते हैं बोलो बोलो एक ऐसा बोल सकते हैं अब सोचो अगर अपनाम का साय को नेंय्व क्या क्या है एन एंइन प्लस वन अपन उन सुझाओं एक्स अपन आय है हमने एम केल्कुलेट किया और इस वार जो एम है ना वह आगे अपने पास सेवन पॉइंट ना गया तो अब अगर आपसे पूछे जो निमेरिकली ग्रेटेस्ट तर्म बता दो तो क्या आप कुछ तोचोगे कि फटा फट बता दोगे तो बताओ सवाल सॉल्व करना कितना सिंपल सा है बस आपको समझाने के लिए इतना पूरा झौकर और प circular इता क्या चलता जफे कितना Pale ale सबसे पहले नोट करके लिख लेते हैं जो कैसे अपन डायक केलकुलेट करेंगे चलेगा इस यह सर्थ पढ़ना है बने रहना है यहां पर सोना नहीं है जो नोट करते हैं लिखते हैं अब बात करें एक्स प्लस वाइट दो पावर एंड में जिसमें अपना क्या है पहले लिखा हुआ है य क्या अपना बाद में लिखा हुआ है तो आपने लेट किया था लेट एंड एक्वल्स टू प्याया था एंड प्लस वन अपॉन अपॉन अपने लिखा है एंड प्लस वन लस वन यहां पर क्या फॉस्ट अपॉन लिखा है इसमें म समाइब अपना है तो क्या करना है भी एभ कौल स्टू म Hee भी दिए निमेरिक लिए टेस्ट तर्म क्या हो जाएगा इम्युमेरिक ली टेस्ट क्या आया था याद करो या आपन बोले थे टी एम एंड आपी एम फ्लस वन कि लो बोले थे ना अगर अपना इंटीजर आया था यहां पर फोर आया था तो निमेरिक लिए ग्रेटेश टर्म क्या आया था तो फोर और फाइव आया था अँजन की नहीं समझें महैं फिर्माश कर अब बदा अगर क繼續 आ तो सब्सक्राइबpoint nah कि अगर ἐम अपना एंटीजर नहीं हो अगरं इनटीजर यानिकि लेन अपना क्या होगा ग्रेटेत्ट नुमेरिकली ग्रेटेस्ट टर्म क्या हो जाएगा तो इसमें क्या पर बोलेंगे ती यहां पर ग्रेटेस्ट इंटीजर आफ एम प्लस वन यहीं होगा चलेगा यह सर थीक है तो अब बताओ एक कुश्यन हो जाए हो जाए यह सब्सक्राइब देखते हैं कैसे किया जाए सवाल को सॉल हुँ ठीक है चला है दलार्जेस्ट टर्म इंड़ एकस्पेंशन और थी प्लस तू एक्स तू पावर शिफ्टी वेर एक्स इकोल स्टु वन अपॉन फाइव इस पहला ऑप्शन फाइव देखते हैं कॉन करता है फटा फट करो दूसरा एट पीसरा स्टेवन और चौथा सिक्स बताओ क्या होगा कौन सा अंसर सही होगा पहला काम क्या होना चाहिए एहां प्लए Gulf डू क्या होता थे यहां रुप को सरा में फास लोग तेव में को शुक्त क्या होता है बताओ अश면 शोरा आपन उन फाइक्स अपन वाइक्शक और सबासरा कर दिया हूए कितना डिया हुए है तो वन अपं आपन 5 अपन 5 हो tua और यहां से देखो तो क्या जाएगा बता यह 51 अपन इसको क्या लिख दोगे फाइव उपर जाएगा तो यहां पर टू प्लस 15 कितना 17 हो जाएगा बोलो और क्या ऐसा लिखेंगे और उपर में टू आ जाएगा तो कितना जाएगा सिक्साइगा अगर एम इंटीजर आता है तो निमेरिक ली ग्रेटेश टर्म कितना होता है कि टी एंटी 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 बता आओ कुश्चिन करना टॉफ है यह सिंपल है इसलिए जब बताया जाना तो इसको देखना है कुश्चिन आपके सौल होगा उसका टेंसर मत लो मेरे पर छोड़ दो यह आंसर है तो देख लो कौन सा होगा सी और डी होगा चलेगा यह सब एक और कुश्चिन करते हैं है फाइन तो इस टाइप पूश्चिन दो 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 आंसर होंगे है उपर में देखो तो दो आंसर लिखा ना आपने तो दो होंगे सारे के दो नहीं होंगे ना इसमें इंटीजर आ रहा होगा उसका होगा फाइंड दर निमेरिकली ग्रेटेस्ट कोफिशेंट इंड एक्सपेंशन कि ऐसी एक्स मैनस तो तो दो पावड प्वन इसके बारे में बताने जब देखो एक्स का वंदीउ्ड नहीं दिया रहे नाँ एक्शिया सब्सक्राइब एक्स का विल्यू वर्लेने ठीके ना सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब यह वैसे यहां पर निमेरिकली ग्रेटेश्ट कोफिसेंट पुझा है ध्यान देना और कोफिसेंट में तो आप क्या कर देते वह नहीं रखते देना एक्स का विल्यू याद है क्या होता है यह सब आपको पता है क्योंकि सबसे पहले तो यहीं डिसकस के जिससे आप कंफ्यूज ना करो क्या होता है बोलो कोफिसेंट क्या होता है वेडियेवल को हट आगे नहीं और टर्म क्या होता है पूरा मिला दो सब कुछ लिए तो चलो सिर्फ कोफिसेंट के बारे में पूछा है तो क्या इसमें एक्स का विल्ली वन डग दोगे यहीं करोंगे ना तो सब्सक्राइब क्या आजाएगा बताओ क्या एन प्लस वन अपॉन प्लस मॉड एक्स अपॉन वाई बोलोगे तो एन कितना है एक्स की जगह पर पुट करोगे क्या फूट करोगे प्यक्त एक्स इक्कवल स्टू वन इस यहां से क्या हो जाएगा यह तो इसको प्लस अब 44 अपन 5 बोलोगे और यह कितना आ गया 8.8 आ गया अब देखो यहां पर एम अगर इंटीजर ना हो तो कितना नुमेरिकली ग्रेटेश्ट कोफिशियन्ट क्या आपने वो लेंगे टी ग्रेटेश्ट इंटीजर आफ एम प्लस वन ऐसा बोलोगे सब्सक्राइब क्या हो जाएगे यहां पर एट प्लस वन बोले तो टी नाइन और टी नाइन चाहे तो आप लिखना चाहा हो तो लिख लो भाई तो टी नाइन क्या लिखोगे ट्वेंटीवन सी एट ट्वेंटीवन सी एट और थ्री एक्स तुद पावर कितना हो जाएगा ट्वेंटीवन मैनस एट और मैनस टू तू दू पावर एट होगा तो यहां से क्या आगया ट्वेंटीवन सी एट और यहां पर थ्री तू दू पावर कितना हो जाएगा यहां पर थर्टीन हो जाएगा क्या सिर्फ आंसर में यह वाला आएगा अब एक दो कुशिन करते हैं इसके वारा मता दो फटा फट एक साथ चार कुश्चन है आंसर हटा दू है हाँ इसको फटा फट सॉल करो तो बता दो क्या होगा मुला फाइंड टर्म इंड एक्ष्पेंशन ऑफ टू एक्स मैनस फाइब तो पावर सिक्स्ट विच्ट है ग्रेटेश्ट बैनुमिल को विजिंट क्या हो जाएगा टीफोर टीफोर हो जाएगा नहीं समझ में आया सबको क्योंकि टोटल नम्मर ऑफ ट्रम्स कितना होगा टीवन टीटू टीफ्री टीफोर टीफाइव तो तो ग्रेटेश्ट बैनुमिल को फिजिंट होगा नहीं आप अन्सर बता दो पहलेगा एक शेक्सी थ्री टीए रहे सबको थे बहुत बढ़ियां और साथ में ब्रैकेट में बोल देते हैं टी-4 चलेगा सेकेंड वाले का बता दो ग्रेटेश्ट नुमेरिकली कोफिशन्ट क्या बोलोगे आप ग्रेटेश्ट नुमेरिकली कोफिशन्ट आंसर बता रहे कुछ बत्चा इसका क्या लिखोगे बता आप कौन सा वाला होगा तो टी-5 एंटी-6 पी-5 एंटी-6 ग्रेटेश्ट नुमेरिकली कोफिशन्ट अगर उसके वारे हैं पूछा है तो क्या यहां पर अचलंओ की लेंगे वह अ sanct상 कायाँ क्रिकेह क्सार क्रेंगे यह आपकश फ्लू क्या लिखोगे एंट प्लस वन इपाउन एक्समोंड डाट सकनी कि उकली एकशन्ट को यहां पर अपनवण फ anda लेंगे लेकिन भ़ो है दो ठीक है तो उपर में देखो 7 आ गया और नीचे में क्या आ गया यहां पर 1 प्लस 2 अपन 5 आ गया तो क्या यह फाइव आएगा कि अरे ही होगा तो बता दो क्या होगा निमेरिकली अग्रेट टेस्ट कोफिसेंट क्या वो लोगे सब्सक्राइब को कोई दिक्कत है इसमें नहीं है अगर यह एलजेवरिकली पूछा है तो क्या होगा क्योंकि जो सब्सक्राइब best tonight कि ओंधा मैं ये लेकिन अगर सोचो मैनस लृष्ट वाला हो जाएगा यार लेकिन आप यह सोचो जो निमेरिकली ग्रेटेस्ट वाला आया है क्या उसके जस्ट बगल में अगर इसी को लिखेंगे तो अध्यान देना सब क्लियर हो जाएगा कुछ दिख करते ही होगा इसमें तो अगर इसको एक्स्पेंड करोगे टू एक्स मैनस फाइब टू पावर सि अगर इसको एक्समेंट करेंगे तो क्या होगा सिक्सी नौट टू एक्स्ट यहां लिखोगे 61 टू एक्स टू पावर यहां पर फाइब और आओ फाइव बहुत पिर क्या लिक्किश्य तू टू इक्स्ट टू पावर फॉर और फईटू एग्स तो पावर फॉर ज़िए 2x to the power 3 or 5 to the power 364 2x to the power यहां पर क्या बोलोगे तू और 5 to the power 4 बोलोगे बोलो क्लियर है मैनस 65 और यह बस आपको समझाने के लिए है इसलिए इतना ज्यादा हो रहा है लिख रहे हैं आपन और फिर क्या जाएगा 666 2x to the power 0 और 5 to the power 6 अभी आपने जो निमेरिकली ग्रेटेस्ट निकाला वह कौन सा आया निमेरिकली ग्रेटेस्ट कि टी 5 और टी 6 आया बोलो यानि कि इसके वारे में आपने बोला यह वाला और यह वाला ठीक है ना चलेगा कोई दिक्कत है इसमें अब इन दोनों का वेल्ली फाइंड करो तो कितना रहा बता दो अलगलग फाइंड करके बता दो कितना रहा है कि यह इक्वल आ रहे हैं निमेरिकली मैंगनिटुड वाइज एक्स को अटा दो सिर्फ अबन को पिस्टिन के बारें बात कर रहें लेते हैं देख लेते हैं तो डिटेल में बात कर रहे हैं क्योंकि आपको चीजे समझ में आए एक रहे इंटु तू दू पावर टू इंटु फाइफ दू पावर फोर थीक है अब सोचो यहां से इसको और इसको हटा दो तो यह क्या आ गया शिक्स इंटू फाइफ दू पावर फाइव और तू आया अब देखो इसका यह वेल्यू सेम आ रहा है इसको इसको 65-61 वो लोगे तो सिक्स आया सिर्फ उपर में यहां पे तू आएगा और यह फाइब दो इसको यह प्लाट है अब सोचो यह आपस में ना सबसे निमेर्टि विल्यू जो है ना सबसे जादा इसी दोनों का है लेकिन अगर अपन अजय व्री बात करें लिश्ट होगा अगर यहां पर लिश्ट कूछा है तो लिश्ट क्या बता दोगे जिसके साथ एक पीशिक हो जाएगा और यह ग्रेटेस्ट पूछा है तो कौन सा हो जाएगा टीफाइब हो जाएगा आरे समझे तो मज़ा तो आ रहा होगा नहीं ऐसा है तो आपने सब का आंसर दे दिया इसमें से बच्चों को नो यह पार्ट समझ में बहुत कम आता है ठीक है ना जोपी धंक से अगर समझे तो समझ में तो आएगा क्यों नहीं आएगा अपने अच्छे से पढ़ें अब बता इस पे जो एक क्वेशन और कर लेते हैं रुक जाओ बहुत सब्सक्राइब यह वाला फटा-फट बता दो तो क्या होगा फटा-फट बताने हैं कि फाइंट निमेरिकली ग्रेटेस्ट टर्म्स इन दा एक्स्पेंशन क्या करोगे फर्स बता दो एंकर विल्यू फाइंड करोगे कि भीत ध्यक्त है कि ग्रें क्या होता है एन प्लस वन होता है अपॉन प्लस मॉड एक्स अपउन फॉन होता है यह विल्डिन हो जाएगा अपॉन होगी नहीं जिया जो़्यांगे ₹ठ ग जोंक्यात प्लस थी अपॉन मैंस फाइब एक्स बोलो कि बूलो कि यह सब्सक्राइब का आंसर आ गया भवेश्ट का आंसर आ गया कि देखते हैं किसका सही है तो यहां से फाइब और फाइब किंसल आउट करोगे तो क्या जाएगा यहां से क्या फोर लिखोगे ऐसा लिखोगे अगर अपना इंटीजर आएगा तो नुमेरिक लिए ग्रेटेश टर्म जो होगा क्या होगा क्या टी फोर एंड टी फाइव होगा यही आंसर होगा अरे क्लियर है सबको सब्सक्राइब क्लास में तो मेरे क्लास में सांत रह नहीं पावगे तुम आउनलाइन में कहता हूं समझाता हूं लेकिन समझते नहीं हो तुम सब्सक्राइब इस सवाल को सौल करते हैं कैसे होगा यहां पर 34 है यह क्या है टू एक्स प्लस फाइव वाई तो पावर 34 बताओ फट आफट नुमेरिक लिए ग्रेटेश ट्रम बताना है क्या होगा कैसे हम फॉर्मुला यूज करें एम इक्वल्स टू एंड प्लस वन अपन वन प्लस मॉड एक्स अपन वाई एक्स बोलो तो पहला वाला वाई बोलो तिस दूसरा वाला तो क्या यहां पर 34 प्लस वन अपन क्या यह वन प्लस यहां पर टू एक्स अपन फाइव वाई होगा ऐसा बोलोगे बोलो बोलो किसी को दिक्कत है इसा बोलने में अब यहां पर देखो एक्स भी गिवन है रख दो यह क्या जाएगा 35 और यहां पर 1 प्लस और यह टू इंटू 3 और यहां पर क्या जाएगा और फाइव इंटू 2 होगा यह टू टू गेंजिल होगा देखो यहां पर 35 और उपर में 5 चला गया और नीचे में कितना आगया यहां पर और यह किसी का आंसर आया यह तो यह कितना आ रहा है बताओ डिवाइड करोंगे कितना आएगा कि यह 25 तू 15 यह 17 अपन बोलेंगे यह तो से और फिर कितना लिखोगे कि यह 21 पॉइंट सम्थिंग आएगा अपने को बस इतना ही मतलब है अब बताओ इसका निमेरी के लिए ग्रेटेस ट्रम क्या बल दोगे बोलो बोलो 21 यहां पे ग्रेटेस्ट इंटीजर आफ एम प्लस वन तो यह क्या हो जाएगा 21 प्लस वन बोले तो 22 क्या यहीं आ रहा है सबको अब थोड़ा अब थोड़ा अब थोड़ा अलग पढ़ता है अलग पढ़ने का मतलब जो आपने पढ़ा है उसी को पढ़ेंगे जैसे आपने बाइनमियल मैं आपको आता है जिसे one प्लस च्टु दपावर एन है तो इसको कैसे लिखना है nigg 나 लीन सी दु दूण लीजूभ अग इंटीटू अग्स इसक्राइड चलते यहां पे nc n x to the power n ऐसा बोलोगे तो इसको अब लिख सकते हैं वन प्लस nc1 x nc2 x2 यह सब सब आपको पता है इन्हीं सब का help लेके अपन कुछ-कुछ करेंगे तो देखो पहला कोशन आपके सामने है इसको साउल करके दिखाओ यह कैसे होगा कि इसमें वारे बात करेंगे लास्ट क्या होगा उसके बारें बात करेंगे डिवीजिबल होगा कि नहीं बाहरें बात करेंगे किसके हैं से banal-expansion के help से समझें कि दो चार कुशन करोगे तो आपको एक आइडिया लग जाएगा जो अपन कैसे को कुशन को सॉल्ट करेंगे चलेगा एक पर आप अपने लेवल पर इसको सॉल्ट करके देखो तो क्या रहे कैसे करोगे बोलो बोलो कि इसने गुला जो यह अपने को प्रूफ करना यह सिक से डिविजवल है तो है तो क्या करना से यह त्वाइशा टू थ्री से डिविजविल्टी प्रूफ करने किसी तरह मैं और कोई पूट करके देकना हैं अपन अच्छे से करेंगे बाइनोमियल अपनने पलिया क्या उसका हेल्प ले सकते अपने एकस्पेंशन गाँप जब भी जबी जिससे डिविजिवल बोलेना को यहां पर क्या है सिक्स है तो अब सोचो इसको आपन 6 टाप का बना सकते हैं क्या तो आप सेवन को क्या लिख सकते हो तो कि यह इसे प्लस वन लिख सकते हो हमेशा करके वह चीज बनाना है जैसे तो देख लिए वन प्लस टूद आप यहां से यह आ गया वन प्लस टूद पावर एन प्लस फाइब इसको अगर एक्सपेंड करेंगे तो क्या आएगा अगर इसको एक्सपेंड करेंगे तो आएगा या लिखोगे एंशी नॉट प्लस एंशी 16 एंशी 26 स्क्वार एंशी 36 Q और चलते चलते लास्ट में क्या होगा एंशी एंशी क्वावर एंट फ्लस फाइव होगा ऐसा कहने में किसे को दिक्कत है बोलो नहीं है अब से देखो पहला वाला क्या है यहां पर इसका विल्यू बोल दोगे अब देखो तो क्या यह सिक्स कॉमन लेंगे तो यह सब आएगा एंसीवन एंसीटू शिक्स एंसीट्री सिक्सिक्स स्क्वाइर मतलब हर एक में श आ रहा है और यह प्लस फाइब क्या यह 6 इंट्व आई टैपका हो गया इसको अपने को तो पता है नवी सब क्या यह सब यह बींटीजर है यह बींटीजर है तो इन डिजर लिए यह तो यहां से सोचो इस वन को और इस लास्ट वाले फाइव को अगर एड कर दें तो कितना हो जाएगा है यह तैप का हो गया तो यह तो बोले तो आई-डेस बोल दें यह 6 से मल्टीपल है 6 सब्सक्राइब कर देखते हैं आपको कुछ आइडिया लग रहा है जो इस तैप के सवाल को कैसे करना है कि बताओ ठीक है अपन और भी क्वेश्चन करके देखते हैं हाँ यह वाला बताओ कैसे करना है हमने बोला यहां पे 7 to the power 81 जो है ना इसको बना लेना है ऐसा जो है ऐसा आजाए कुछ जो देखो या तो वन प्लस मैनस फाइव तुदा पावर सम्थिंग आजाए इस टैप में अपने वो कन्वर्टर नहीं है कि लियर है कि अबला फाइव का मल्टीपल होना चाहिए जो फाइव के लिख रहते हैं वन प्लस मैनस फाइव के टुदा पावर सम्थिंग अगर फाइव का मल्टीपल होगा तो आपको पता है यह तो तो फाइव से डिविजल हो गाई कि अड़े होगा ना कि अपने को इसमें रिमेंडर निकालना देखो तो कैसे सौल कर पाओगे सोचो एकवार अगर सेवन को सेवन तुदा पावर और एक्टीवन है तो ऐसा नहीं कर सकते हैं टू प्लस फाइव तो वह तो वन प्लस मैंने स्टैप का तो बना नहीं अब क्य करें क्या सेवन एक अलग कर लें सेवन तुदा पावर एक्टीवन में से एक सेवन अलग कर लें तो क्या यहां पर सेवन तुदा पावर एक्टी होगा कि बोलो है अब जो इसक्वाइर होता है वह कितना होता है तो देखो यहां पर हम लिख सकते हैं सेवन इंटू सेवन इसक्वाइड तुद पावर फोर्टी कहने में किसी को दिक्कत है इसा कहने में किसी को डिक्कत है यह तो अब इसको लिख लेते हैं यहां पर यहां पर यह 49 टू द्वावर फोर्टी कि चलेगा अब बोलो इसको आप लिख लोगे 7 िंटू 50 मैनस वन तुद नपावर 40 क्या इसको लिख सकते हैं 7 into 1-50 to the power 40 clear है कि चलेगा इस इसको एक्सपेंट करके देखो तो क्या होगा 7 यहां पर क्या लिखोगे 40C not minus फिर क्या जाएगा 40C1 into 50 फिर क्या लिखोगे 40C2 50 square ऐसा चलता जाएगा लाट लाट लास्टें 40C40 और 50 to the power 40 होगा ऐसा बोलोगे बोलो इसा कहने में किसी को कोई दिक्कत है अब सोचो तो यह वाला जो ट्रॉम्स है इन सब्सक्राइब इस इन सम्में 50 आ रहे हैं आ रहे हैं क्या इस सब्सक्राइब सब्सक्राइब और यहां पर प्लस फाइव इंटु आई कोई बच्चा सोच रहा है यहां तो मैनस लगा हुआ तो देखो इसके बगल में उसका उससे ज्यादा विल्यू है पूरा यह पॉजिटिव आया जागा नहीं है तो ऐसा बोलेंगे तो अब यहां पेस को सिंप्लिफाइब करोगे तो क्या आएगा बताओ है कि यह सेवेन प्लस क्या यह फाइव आई डैस टैप का होगा अरे फाइव से सेवेन मल्टिप्लाइ ही हो गया तो सब्सक्राइब अब मैंने बुला इसको भी ब्रेक कर लो भाई इसको टू प्लस फाइव प्लस फाइव आई-डैस बोल सकते हो तो और टूप्लस फाइब कोमन ले लोगे तो क्या ये वक्लस अईड़ेस हो जाएगा ऐसा लिख सकते हैं ईसा तो यहाँ से क्या ओजाएगा टूप्लस फाइब इन्टू आई आई लिखनो कोई दिक्रत नहीं द आई double अरे चमका की नहीं चमका समझ में आया कि बोलो कि यह सर यह सिरा आ गया बहुत बढ़ियां कि चलो यह वाला कुछिन करके दिखाओ इसने बताना है जो कौन सा बड़ा है करेंगे लिख लो तो जिसने कर लिया है अब देखो इसमें सबसे पहले हमने तुम्हें बता आया इस ताइब कोश्चन अगर आए तो जिससे डिवाइड करेंगे हैं करना है dh our और जिसको डिवाइड करना है उसको बनाऊ उसका मैं उतका बनाऊ ऊप्लस उसका मुली बनाऊ वन बाते शर्ण को क हम ने 사सा है तो हमने सुझा यहां पे सकते हैं ठीक है उसको अपन सकते हैं चलेगा तो हमने यहां पर एक 7 अलग किया और यहां पर 7 तो यहां इसको लिख सकते हैं सेवन स्कॉर्ड तुद पावर 40 अब 7 इंटू 49 तुद पावर 40 हो गया है और इसको सकते हैं तो इसमें लोगे तो मैंनस वन के पावर में इवन क्या होता वह नहीं होता है तो क्या यह दुनों होगा अब इसको करेंगे तो 7 बाहर में तो क्या यह वाला आएगा अब इसमें आप यह सोचो यहां पर यह जो क्या है 40 मैनस में आगे पहले मैनस है क्योंकि यहीं पर होता है बच्चों को इन दोनों में अगर इन दोनों का अगर सिर्फ सम करोगे तो क्या यह पॉजिटिव में आएगा अगर 50 आप बाहर भी निकाल लो तो पॉजिटिव आएगा और वह पॉजिटिव आएगा ऐसा होगा अगर फूरे का सम करें तो क्या वह फाइब का मल्टीपल होगा अटेव इसको क्या वण ऐसका विल्दी तो वन होता है आए अब फ्लस फाइब इन तू आई लिख सकते हैं कि लिख सकते हैं अगर इसको simplify करें तो क्या लिखेंगे 7 और यहां पर क्या हो जाएगा यह फाइव इंटू 7 और हमने लिख दिया आई इंटू 7 क्या आई डेस्ट लिख दें वह भी तो इंटी जारी होगा ना अब सब्सक्राइब अब सब्सक्राइब अब इसको अब इसको और दूसा से वन आएगा उसको 5 से बचेगा तो क्या तू ही तो आए डिमेंडर बिल्कुल दिखा जाते हैं बस लास्ट हो गया ऐसा बोलोगे तो सोचो इसमें हमने क्या क्या टू अलग कर लिया और फाइव अलग कर लिया सेवन को लिख सकते हैं टू प्लस फाइव इसको साथ कर दिया इसके साथ तो यह क्या हो गया और डिमेंडर क्या जाएगा क्यूंकि इसको डिवाइड करोगे तो डिमेंडर टू ही आएगा ना कि यह से समझ गया है बहुत बढ़ियां ऐसे जिसको समझ नहीं आए पूछना है जो यह वाला सवाल करके दिखाऊ तो कौन सब्सक्राइब ग्रेटेश्ट है पहला दूसरा कौन सा तो पहला पहला वाला रहें किसी का सेकेंड आ रहा है किसी का फर्स्ट आ रहें तो चलो देखते हैं क्या यहां पे वन एक्स टुद पावर एन का यूज किया जाए इसको कह लिखते हो आइन सी नाट प्लस एन सी वन एक्स एंसी टू एक्स स्कॉाइर एन सी थी एक्सक्यू और चलते जलते लास्ट में होता है nc n x to the power n आप सोचो यह 1.1 to the power यहां पर क्या है कि इतना है 10,000 सुरी नहीं बहुत ज़्यादा है नहीं तेन तुद पावर फाइव दाइख लेता है ठीक है ना से लेगा अब सुचो इसको क्या आपन ऐसे कर सकते हैं क्या बोल सकता हूं मैं 1 प्लस 0.1 इंटू सुरी पावर में 10 तुद पावर फाइव के लिए यह अगर ऐसे एक्सपेंड करोगे तो क्या होगा यह 10 तुद पावर फाइव इसको थोड़ा से सिंप्लिफाय कर लेते तो और भी चल करसelf रिखेंगे और इसको इसको एंन इंटो एंट न मैनस फॉन अपां तो इंटु वरिखेंगे एक स्कॉर्ण ठीठ है अब सोचो यहां पे लगान के जगह पर क्या है 10 दूद पाउर 5 एंट्टो एक चीजह पर क्या कितना है 10 to the power 4 आप देखो तो यह 10 to the power 4 से तो बढ़ा ही है ना बोलो तो कौन सा बढ़ा होगा पहला या दूसरा पहला वाला होगा कि लिए सबको तो यह वाला कोशन करके दिखाओ तो इसमें आपसे पूछा जा रहा है लाज डिजिट लाज डिजिट वाला जब भी कोशन आए ना तो आप ऐसा करो जो घ्यान देना अगर आपसे पूछा गया था जो फाइब से डिविज्वल है की नहीं है तो आपने क्या किया था वन प्लस मैनस फाइव के जैसा बनाया था किलियर है अगर आपसे लाज डिजिट पूछा जाए ना तो आपको क्या करना है अपने को इस टैप से सोचना है वन प्लस मैनस टैन के टैप का बनाना है है कि समझे है बोलो है यह हां तो देखो तो क्या इसा बना पाओगे लिए सब्सक्राइब सिर्वन सिस्टीनाइन हो जाएगा वन सिस्टीनाइन को क्या लिख सकते हैं तर वन सेवेंटी माइन एस बहुत बढ़ियां तो पाया है बच्चा तो सोचो यहां पे थर्टीन स्क्वार तुद पावर सिक्स बोल सकते हैं इसी को इसमें तो बता दो मुझे चलेगा अब इसको एक्सपेंट करोगे तो क्या आएगा सिक्सी नॉट फिडिक्या जाएगा मैनस इक्सी वन इंटू 170 प्लस 62 इंटू 170 स्क्वार मैनस 63 170 क्यू और यह चलते चलते लास्ट में क्या होगा सिक्सी 6172 पावर सिक्स ऐसा होगा कि बोलो इस अब सोचो इन सब का जो सम होगा क्या उसमें लास्ट में तो आहीं आहीं राओगा ना मतलब जीरो आहीं रहा होगा ना इन सब जो सम होगा क्या उसमें लास्ट में 10 आहा होगा तो इसके लास्ट में अगर 0 आ रहा है तो उसमें अगर एक वन один एड़ हो जाएगा तो लास्ट टर्म क्या है थी लास्ट सुल डिजिट क्या हो जाएगा कि उनड़ है त्वन हो जाएगा अन्सर क्या जाएगा रटा olması यह यह सबको सोचो हो सकता है नहीं हो सकता है जरेगा को एसमें इसमें बोलो बात करेंगे इसमें है आप लोगों बोलते नहीं हों अब नो सर को दिख देए इस एक सवाल और करते हैं देखते हैं कौन कर पाता है क्योंगे खरेंदेलगे और करते हैं कि विए जुशन निख विए पोल पादेव इंटीजर थे saw that 6 to the power n minus 5 and minus 1 is divisible by 25 what effort करके दिखाओ कैसे करना चाहिए बताओ कैसे करोगे इसको सॉल कि यहां पर 25 है यानि कि अपने को फाइव का मल्टीपल जैसा करना चाहिए क्या इस सिक्स को लिख सकते हैं वन प्लस फाइब जैसा और यहीं मन में पहले खयाल आना चाहिए ना तो क्या इसको वन प्लस फाइब तो पावर एन बोलेंगे देखो साथ में बोलोगे तो साथ साथ में सोचना सीखोगे अप सोचो अगर इसको एक्सपेंड करते हैं तो क्या आएगा क्या यह एन सी नॉट प्लस ऐन सी वन इंटु फाइब और यह चलता जाएगा लास्ट में एन बोलो तो अब आपके पास वी बचा क्या वो फाइव इसक्वाइड इंटु क्या बचा एनसी जी तू एनसी थ्री इंटु फाइब ऐसा बचा क्या और आपको तो पता है यह तो क्या है इंटीजर है पुलो यह सब्सक्राइब ट्वेंटी फाइव इंटु आई आया इस यह सब्सक्राइब कोई दिक्कत है इसमें नौ सर्थ इस चालो बढ़िया है एक सवाल और जाया इस तरह का तो अधार जाएगा यह सर्थ जैस से जैसर आइड को इसी का यह सकें वी और सी कर दो दो दिख्याएं को इस वर बश्वार्श बड़न दो गड़न गड़न दो करके दिखादाएं कि आज आए कि अब लास्ट डिजिट के वारे में बात आती है तो क्या अपने मन में ख्याल आता है इस तेन के तो एक्टी वन है तो सबसे पहले उसको अदाव क्या लिख सकते हो अगर एक्टी वन तुद पावर 25 है तो क्या इसको अपने लिख सकते हैं वन प्लस एक्टी फूद पावर 25 क्लियर है चलेगा आइसा ही लिख होगे ना अगर इसको एक्टी वाइव थे नौट प्लस 25 इसी वन इंटु एटी प्लस 25 इसी टू इंटु एटी स्क्वाइर ब्लस 25 एटी एटी क्यू और चलते चलते लास्ट में 25 इसी यहां पर क्या होगा 25 और 80 तो दो पावर 25 25 ऐसा बोलोगे बोलो बोलो अब थोड़ा सा और सोचेंगे क्या पहले वाले क्या वन होगा वेल्यू और अगले वाले में क्या यहां पर 25 इंटु एटी होगा इसको सिंप्लिफाइ करोगे तो और यहां पर देखो 25 इंटु 24 अपॉन टू इंटु एटी स्कॉर्ड है आगे वाले को तो छोड़ी दो क्लियर है क्योंकि लास्ट थी तक पूछा है इसलिए अपन थोड़ा सा सिंप्लिफाइ करें आप सोचो यहां पर यह वन है और यह प्लस टेंटु दपावर कितना होगा तू और एक तो आप बोलोगे 25 इंटु 4 जो है वह हंड्रेड हो जाएगा ऐसा होगा कि यहां पर तीन जीरो आएगा कि बोलो और यहां पर क्या उससे ज्यादा आएगा क्या देखो दो इसा बोलोगे यह से ज्यादा ही आएगा थीक है तो अपन लिख लेते हैं यहां पर संधिंग होगा अपन क्यों सिंप्लिफाइग करें यह संधिंग होगा और यह सब एड़ होगा तो क्या आपन कहेंगे जो भाई अगर इसको एड़ करोगे थे लास्ट में तो तीन प्लेस पर जिरो आना ही आना है if अब उसमें अगर वन एड कर दें तो क्या होगा इसका सम यहां पर वन आएगा यहां पर जीरो और यहां पर जीरो ऐसा होगा ए द्ट्रस्ट अगर अगरम नाज भी इसित पुछा जाक है तो क्या रोगेंग है अगर लार्श्ध करेंषज और 001 001 बाते समन में आई अब सी के बारे में बताओ सी वाला कैसे सॉल करोगे क्या यह भी सिंपल सा है बोलो यह भी सिंपल सा है इसमें क्या करते जो पिछला एक क्वेशन किये थे इसको ही वो लोगे 1-0.3 तो पावर 2-0.000 ऐसा वो लोगे 2000 ऐसा ही वो लोगे न और क्या यह 1-1 प्लस N x यानिकी एन की जगह पर क्या है इंटू एक्स के जगह पर क्या है 0.3 है प्लस सम्धिंग तो एडी हो रहा है ना इसमें और यहीं तो 600 इसके एक को लागया यह वाला तो 600 से ज्यादा ही होगा यह सब्सक्राइब कर देना अगला कुछ पढ़ने वाले थे तो जब तक स्टार्ट करेंगे महुल बनाएंगे समप्त हो जाएगा नहीं तो बता तुम लोग पढ़ने पढ़ने तो आरहा है ना इसा तो कुछ दिक्कत नहीं आ रहा है ना बस समझ में आना चाहिए मैं तो यह है और कोई साभी दिक्कत हो तो आप पूछ सकते हो कैसे करें ले नावाज है ठीक है अब किसे दस मिनिट पहले चोड़ देते हैं ओके बाए थैंकिशन बाए